हेलो दोस्तो वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल आज का मारा टॉपिक है आर्क एंगल रिलेशन्शिप आर्क एंगल रिलेशन्शिप क्या होता है और उससे लिटिट कितने टैप के कोश्चन अंस एकजाम में पूछ जा सकते हैं आए देखते हैं जैसे जैसे सरकल है ठीक दोस्तो यहां से तक है चॉप औलते हैं तर यहां से यहां से एक रेबिस्टा करूं यह स्मॉल आर ठीक है दोस्तो यहां से यहां से टक हूं मैं थे हैं एक ट c से तक चेहां के लैंध के टो अर गवर क्या हो गई ये एक होता है रिलेशन होता है ठीक है दोस्तो और जृतता हमेशा क्या होता है ते रेडियं फोम में होता है ठीक है आए अब देखते हैं इस से लेटेड कितने टेप के कॉश्चन हम से एक्जाम में पुछ जासकते हैं आए देखते हैं आए कोश्चन देखते हैं कोश्चन पढ़ देता हूं find in degree the angle, मुझे angle find out करना है, ठीक है दोस्तो, degree में, the subtended at the center of a circle, हाँ जी, एक कोई circle है, उसके center में यहाँ पर कोई angle बनेगा, यह मुझे find out करना है, ठीक है, और जिस circle का, जो circle उसका diameter का दे रहे हैं, मुझे diameter, diameter को small d लिख लेते हैं, यह का दे रहे हैं, यह का दे रहे हैं, ठीक है, और मुझे find out किस की value करनी है, ठीक है, ठीक है, फार्मूला होता क्या है, जैसे फार्मूले में तीन चीज़ें, दो चीज़ें दियोती है, तीसी चीज़ें पूछ ली जाती है, आईए देखते हैं, question करते हैं, हाँ जी, तो फार्मूला ठीक है, जो किसके बराबर ह हैं, तो क्या आएगा है, हाँ पर 25, ठीक है, तो फिट्टा की value क्या आगी, 11 बटे 25, ठीक है, तो ये क्या है हमें, मैंने आपको बोला था, जो फिट्टा आएगा में चाहिए, पर मुझे किस फॉर्म में चाहिए, मुझे तो answer कहा चाहिए, एंगल डिगरी में चाहिए, औ और मैंने आपको बताया था यह क्याएक रेडियर में है और रेडियर से डिगरी में कैसे कनवर्ट करते हैं 180 बटे में पाई ठीक है दोस्तों 180 बटे पाई की वेलू रख देते हैं पर 22 मृटिपलाई साथ इसको सॉल कर लो हां जी 11 दूने 22 और 90 दूने 180 ठीक है हां जी 55-25 यह 5 पर गउया 55-25 और यह 5 एकम 5 यह 5 पांच 4,05, 50, 40 ठीक है दोस्तों यह कितना आ गया 856,5,7,5,12,126 बटे 5 आ गया यह किसे इंसर डिगरी में आ गया ठीक है मैंने आपको मिन्टे बना लेते हैं हैं तम बना मैं बनी मिन्ते और में 16 में पास हा जी 25 डिगरी और हाँ जी 12 12 मिल्ट तो 35 डिगरी 12 मिल्टे क्या सब्सक्रीर 25 डिगर रान ठीक दोस्तों और कोम क्वा तो जैसे question है if length of arc length of arc मैंने बोला length of arc को किसे denote किया जाता है L से इसकी value के देर किया 25 cm ठीक है दोस्तों and radius radius देर किया R की value देर किया अब यहाँ पर length of arc देर किया centimeter में और radius देर किया meter में इनको same कर लो तो meter को भी मैं centimeter में करूँगा तो multiply 100 कर दूँगा तो यह कटेगा तो क्या देगा 50 cm ठीक है दोस्तों और मुझे value finder करने है ठीटा गी ठीटा की value क्या अत्ती है ठीटा is equal to L by R होता है ठीक है L की value क्या है 25 और R की value क्या है 50 हाँ जी यह कट गया 1 by 2 यह 1 by 2 क्या आया यह 1 by 2 डिगरी आया नहीं र हमेशा एंगल की में रडियन आता है यह 1 by 2 क्या रडियन में ठीक है दोस्तों अगर आपको adding you happen तो ठीक होगहा अगर आपको डिग्री में वर दिदीगरी में झाया ठीक है ठीक है दोस्तों आइई और do आईए एक कॉस्टन और देखते हैं जैसे क्वाइट लेंट ओफार्ख अब मुझे क्या फांटर करना लेंट ओफार्ग यहां पर लिख दिते हैं जो फांटर करना मुझे लिकी करनी है ठीक है दोस्तों और मुझे के गिवन है रेडियस आर किया मेरे पास वैल्यू 10 cm ठीक है एंड विच सब्टेंटेट एंगल ओफ 45 डिग्री और थिट्टे को लोके दिर किया मुझे 45 डिग्री ठीक है 180 ठीक है दोस्तो 45 चोके 180 तो पायवाई 4 तो ठीक है याँ थे कि पूट करते हैं थिट्टां चेबराबर रोता है है लबाय आर के ब्रबर मुझे लिधा दो आर के द्राक्ता तो ऑर कि द्रमोट्प्लेय और ठीक है नगहीं है pi by 4 ठेक है दोस्तो हाँ जी अब pi की value put कर देते हैं pi की value के हत्ती है 22 बटे 7 और multiply 1 by 4 ठेक है इसको solve कर लीजी वह आपका answer आजेगा यहाँ पर 11 बच गया हाँ जी 110 by 14 ठेक है score काट लो कितने पर गया 2 पंजे 10 ठेक है दोस्तो 2 पंजे 10 एक एक दो पंजे 10 और 2 सते 14 ठेक है दोस्तो यह कितने पर गया 7 उननजा 6 6 0 और 7 उटे 5 ठेक है 7.8 something आजेगा यह क्या आजेगा 7.8 something centimeter यह मेरा क्या आजेगा right answer तो length of r की value क्या गी 7.8 centimeter ठेक है दोस्तो I hope आपको question समझाएगा एक question और देखते हैं जैसे statement पर देता हूँ मैं the mint hand of a watch एक कोई watch है जिसकी mint hand का है 1.5 centimeter long ठेक है दोस्तो यहाँ भे मैं diagram बना देता हूँ यह कोई watch है ठेक है दोस्तो जो इसकी mint hand है यह मालीजियसकी mint hand है इसकी length कितनी है 1.5 इसकी length है 1.5 centimeter ठीक है How far does it tip move in 40 minutes तो वो question में क्या पूछ रहा है जो इसकी mint hand है न 40 minutes में 40 minutes में कितना distance कवर करेगी ठीक है How far does it tip move जो इसकी 40 minutes में 40 minutes के बाद यह कितना distance कवर करेगी ठीक है अगर आप सोचने कोशिच करें तो arc length length of arc यहां से लेकर यहां तक यह length of arc होती है मालीजी जैसे कोई बाद है यह क्या है mint hand है ठीक है दोस्तों 40 minutes बाद घूम के मालीजी यहां पर आ जाती है ठीक है मान के चलते है तो यह angle बना रही है इसके साथ ठीक है और यह कैसा रहा यहां से लेकर यह length है length of arc है और यही मुझे length of arc find out करनी है ठीक है अब length of arc length of arc theta is equal to formula क्या था theta is equal to L by R formula मुझे दो चीज़ें चाहिए होती है क्या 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 चाहिए होती है formula में अगर 3 चीज़ें तो मुझे 2 चीज़ें चाहिए होती है अब मुझे length निकालनी है तो length निकालने के लिए मुझे मुझे पास क्या क्यों है चाहिए एक तो theta की value होनी चाहिए और एक मुझे पास R की value होनी चाहिए ठीक है दोस्तो अब R कै है यह total mint end है तो इसकी length क्या है 1.5 cm ये मेरे पास R है R क्या है मेरे पास 1.5 cm ठीक है दोस्तो R तो मेरे पास आगी लेकिन मेरे पास theta नहीं है अब theta कैसे funded करेंगे आईए देखते है हाँ जी theta कैसे funded करेंगे अगर आप सोचें अब ये जो watch है ठीक है दोस्तो मैं लिख सकता हूँ 60 मिंट में कितना डिगरी घूम रही है सुई 360 डिगरी घूम रही है ठीक है दोस्तो तो एक मिंट में कितना घूमेगी 360 बटे 60 ठीक है दोस्तो एक मिंट में इतना घूमेगी पर मुझे निकालना कितना है 40 मिंट में तो 40 मिंट में कितना घुमेगी 360 बटे 60 गोना में 40 ठीक है दोस्तों इसको काड़ दो यह क्या दो दूनी चार और दो तीए 6 ठीक है दोस्तों हाँ जी तीने कम तीन तीन दूनी और यह आ गया 240 डिगरी ठीक है दोस्तों énложल में अनल यूज करते है मैं तेs कर लेंगे में डिगरी से कैसे करते है प्र दिंगरी से कैसे करते हैं पाइब र्वाइ एक सोस इसके साथ यह कट गया हांजी कितने पर गया तीन अठ्थे चोवी और तीन चीकर ठारा अजी दो चोट और दो तीचे तो एंगल को आगया फोर पाय बाई थ्री और यह रेडियन होता है ठीक दोस्तों तो एंगल की वेल्व का गी फोर पाय बाई थ्री मैं यहां पर देता हूं फोर पाय बाई थ्री ठीक है दोस्तों मैं इसको मिटा देता हूं आई होप आपको समझाया होगा तो अब एंगल की वेल्व भी आगी अब बस मुझे क्या एल की वेल्व निकालनी है फार्मूली थिट्ट एज गुल्ट इसके ब्राबर होता है मैं यह देता हू थिट्ट इज़गुल काता है L by R और मुझे L की वेल्व निकालनी है तो R थिट्टा होजेगा फान जी थिट्टे की वेल्व कया है 4 और PY by 3, और R की वेल्यू क्या है, 1.5 cm, ठीक है दोस्तो, इसको शॉल कर लीजे, हां जी, इसको शॉल करेंगे, तो क्या आएगा, solve कर लेते हैं इसको 4 multiply pi by 3 multiply 15 बटे 10 ठीक है दोस्तो 3 पांजे 15 और 5 दूनी 10 और 2 दूनी 4 तो यह क्या आ गया 2 pi ठीक है दोस्तो और pi की value रख देते है pi की value क्या आती है 22 बटे 7 भी होती है और 3.14 भी होती है I hope आपको पता होगा इसकी multiply करते हैं 6.28 cm ठीक है और 6.28 cm के A तो A कहा जगा इसका right answer ठीक है दोस्तो तो इस तरह से आप arc angle relationship selected किसी भी type का question easily कर सकते हो आपको सिर्फ यह बात याद रखनी है जो theta use होगा वो मेशा radian form में use करना है ठीक है दोस्तो I hope आपको यह समझाओगा Thank you very much